तो दोस्तों ये साइंस का पहला पार्ट होगा जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे और ये क्वेश्चन जो होंगे रेलवे के एग्ज़ाम, यूपी पुलिस के कांस्टेबल के एग्ज़ाम में या किसी भी एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, जिससे अगर मैं कोई भी वीडियो अपलोड करता हूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आ जाए। तो चलिए दोस्तों हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, वह कौन सी वह गैस कौन सी है जो पौधा घर मतलब ग्रीन हाउस इफेक्ट के लिए मुख्यतः जिम्मेदार होती है? तो वो हो जाता है कार्बन डाइऑक्साइड। एबी रुधिर वर्ग वाले किसी व्यक्ति का व्यक्ति को किस रुधिर वर्ग वाले व्यक्ति को रक्त दिया जा सकता है? तो वो हो जाएगा सभी रुधिर वर्ग वाले व्यक्तियों को दे सकता है एबी वर्ग वाला। कौन सा राज्य शहतूत कीट पालन में अग्रणी है? तो वो हो जाता है कर्नाटका। पृष्ठ तनाव का परिणाम क्या होता है? तो वो होता है केशिका क्रिया के द्वारा पृष्ठ तनाव का परिणाम होता है। नेक्स्ट है कि पुष्प के किस भाग द्वारा प्रकाश संश्लेषण किया जा सकता है? तो वो हो जाएगा बाह्य दलपुंज के द्वारा। अदरक है एक, तो अदरक क्या है? एक रूपांतरित तना। शहद में मुख्यतः क्या होता है? तो शहद में मुख्यतः कार्बोहाइड्रेट होता है। अभ्रक विद्युत का कैसा चालक होता है? तो अभ्रक जो होता है विद्युत का कुचालक होता है। लोहे को जंग से लगने से बचाने के लिए उस पर कलई चढ़ाने के काम में लाई जाने वाली धातु कौन है? तो वो हो जाएगा जस्ता। अगला क्वेश्चन जो हमारा बनता है कि फेफड़ों को ढकने वाली झिल्ली को क्या कहा जाता है? तो वो कहते हैं फुस फुसावरण। हेपेटाइटिस किस अंग का रोग होता है? तो हेपेटाइटिस होता है जिगर का रोग होता है। एंट अमीबा हिस्टोलिटिका नामक परजीवी मानव के किस अंग में पाया जाता है? तो ये पाया जाता है आंत में। अगला positron emission tomography PET function imaging की सर्वोत्तम विधि है, कैसे? क्योंकि इसमें पॉजिट्रॉन इमेज फॉर्मेशन में स्वयं भागीदारी करते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि समुद्र में पानी के नीले होने का क्या कारण होता है? तो वो होता है जल अणुओं द्वारा नीले प्रकाश का प्रकीर्णन। क्विक सिल्वर का रासायनिक नाम क्या होता है? तो वो होता है पारद, जिसको हम लोग कहते हैं पारा। इसका सिंबल क्या होता है? एच जी। अगला, दूध में परिच्छित वसा क्या होता है? तो दूध में जो परिच्छित वसा होता है वो होता है मक्खन।
तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टांका किसका मिश्र धातु है? तो वो होता है टिन एवं सीसा की। हड्डी का प्रयोग उर्वरक के रूप में किया जाता है क्योंकि इसमें पौधा पोषक तत्व होता है फास्फोरस। सूर्य की ऊर्जा का मुख्य कारण क्या होता है? नाभिकीय संलयन। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आंवला में कौन सा विटामिन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो आंवला में विटामिन सी पाया जाता है। अगला, पौधे ऊर्जा छोड़ते हैं। तो पौधे ऊर्जा कब छोड़ते हैं? श्वसन के दौरान। पौधे के किस भाग से हल्दी प्राप्त होती है? तो पौधे के तना से हल्दी प्राप्त होती है। नेक्स्ट है कि आनुवांशिक यूनिट अर्थात जीन किसमें होते हैं? तो जीन होते हैं गुणसूत्र क्रोमोसोम में। किस तेल से ड्रॉप्सी जलशोफ हो जाता है? तो आरजे मोनी तेल से। सार्विक रक्तदाता का रुधिर वर्ग क्या होता है? तो वो होता है रुधिर वर्ग ओ। अगला सर्वाधिक विकसित बुद्धि वाला जलीय प्राणी क्या है? तो वो हो जाएगा व्हेल। बाह्य रुधिर वाहिका कौन सी है जो जिगर को ऑक्सीजनित रुधिर ले जाती है? तो वो हो जाएगा यकृत धमनी। किस कोशिका से इंसुलिन स्रावित होता है? तो बीटा कोशिका से इंसुलिन स्रावित होता है। मानव शरीर में वसा कहाँ जमा होती है? तो वसा जो जमा होती है ऊतक में जमा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसकी उपस्थिति में रुधिर वाहिनियों में रक्त आतंचित मतलब क्लॉट नहीं होता है? तो वो है हिपैरिन की उपस्थिति में। किस रोग से रक्षा के लिए शिशुओं को डीपीटी का टीका लगाया जाता है? तो रोहिणी, कुकर खांसी तथा टेटनस से। हीमोफीलिया कैसा विकार है? तो ये है आनुवंशिक विकार। गुर्दे को रक्त पूर्ति करने वाली रुधिर वाहिका क्या है? वृक्क धमनी। अगला, मानव शरीर में कौन सा अंग ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट को जमा करता है? तो वो हो जाएगा यकृत। अगला है, तार केबलों के स्थान पर प्रकाशित तंतुओं ऑप्टिकल फाइबर का प्रयोग क्यों किया जाता है? क्योंकि वे अधिक सस्ते होते हैं। उस उपकरण को क्या कहा जाता है जो प्रतिबिंबों को ऐसे अंकीय आंकड़ों में बदल देता है जिन्हें कंप्यूटर में जमा किया जा सकता है? तो वो स्कैनर। नेक्स्ट है कि एक्वारेजिया मुख्यतः किसको घुलाने के लिए प्रयुक्त किया जाता है? तो स्वर्ण को, मतलब सोने को। अगला, फोटोग्राफिक फिल्म पर सुग्राही पायस इमल्शन तैयार करने में किस हैलाइड का प्रयोग किया जाता है? तो सिल्वर ब्रोमाइड, मतलब A G B R, A G B R.
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह पदार्थ कौन सा है जिसका प्रयोग कपड़े से स्याही और जंग के धब्बों को मिटा में मिटाने के लिए किया जाता है? तो वो ऑक्जेलिक एसिड। अगला है कवे दो वे तत्व कौन से हैं, कौन से वे दो, दो तत्व हैं जिनमें बहुत बड़ी संख्या में यौगिक तैयार किए जा सक-, किए जा सकते हैं? तो कंपाउंड किससे तो दो तत्व से तैयार किए जा सकते हैं, कार्बन और हाइड्रोजन। ऑक्सीजन मिश्रित वह निष्क्रिय गैस कौन सी है जो अवरोधित श्वसन से पीड़ित रोगियों को दी जाती है? तो वो हो जाएगा हीलियम। दो रेल पटरियों के बीच धातु के किस प्रयोजन के लिए गैप छोड़ा जाता है? तो रेखीय प्रसार के लिए। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।